हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Library Science Special Classes में। और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि इसका टॉपिक है special canon of canon for book classification, यानी कि अगर हम इसकी बात करें कि canon क्या होते हैं तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि मीनिंग ऑफ canon. Canon का मतलब होता है रूल्स, रूल्स, रेगुलेशंस, प्रिंसिपल्स, जिनके बेस पे, यानी कि अगर हमें कोई काम सिस्टमेटिक वे में करना है तो किसी भी काम को सिस्टमेटिक वे में करने के लिए हम कुछ रूल बनाते हैं, कुछ प्लान बनाते हैं, कुछ प्रिंसिपल्स बनाते हैं, जिनके बेसिस पे हम अपनी क्या करते हैं, एक थ्योरी को ओरिजिन करते हैं। थ्योरी का ओरिजिन होता है, थ्योरी, थ्योरी का जो बेस होता है वो क्या होता है, हमारे प्रिंसिपल्स होते हैं, हमारे रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं कि हम किन रूल्स को फॉलो करके अपने काम को और अच्छी तरीके से कर पाएंगे। तो ठीक लाइब्रेरी की अगर हम लाइब्रेरी classification के बारे में बात करें तो उसमें भी हमारा canon यानी कि canon के प्रिंसिपल्स और जो रूल्स हैं वो भी फॉलो होते हैं। अगर हम इसके और डेप्थ में जाएं तो यहाँ पर क्योंकि बात हो रही है बुक classification, classification यानी कि किसी चीज़ को अलग-अलग डिवाइड करना, उसकी, उसके लेवल अलग-अलग होते हैं, उसकी विशेषता के आधार पे हम उस चीज़ को क्या करते हैं, क्लासीफाई करते हैं। बुक को उनकी विशेषता के आधार पे, उनके एडिशन के बेसिस पे, उनके वॉल्यूम्स के आधार पे, ऐसे करके हम क्या करते हैं, किसी भी चीज़ का वर्गीकरण करते हैं। तो जब बात आ रही है हमारी कि classification, अब classification में, अ, जो है बहुत सारी classification स्कीम्स हैं जिनका यूज़ किया जाता है। जैसे कि अगर हम बात करें सबसे पुरानी हमारी classification स्कीम है वो क्या है, वो है Ddc, libraryofcongress। अब Ddc है और libraryofcongress है और अदर जो classification स्कीम्स हैं वो किस प्रकार से अपना काम करती हैं, यानी कि वो कैसे बुक्स को क्लासीफाई करती हैं, कैसे हमें पता चलता है कि ये बुक हमारी पर्टिकुलर सब्जेक्ट से रिलेटेड है। तो यही सब की जो स्क्रीनिंग होती है ये सब क्या कहलाती है, हमारे कैनन्स कहलाती है। तो इसी सूची के अंतर्गत हमारा जो पहला canon आता है वो आता है canon of classic. अब क्लासिक का मतलब पहले हम यहाँ पे समझते हैं। क्लासिक का मतलब होता है कि किसी चीज़ को क्लासीफाई करना, यानी कि एक बहुत सारा सपोज कर लीजिए एक बहुत, एक जो है बड़ा सा ढेर लगा हुआ है किताबों का। लाइब्रेरी में क्या होता है, बुक्स आती हैं, बल्क में बुक्स आती हैं। अब उन जो एक्सपर्ट्स होते हैं उनका काम क्या होता है कि वो उस जो मतलब पूरा एक ग्रुप आया, पूरा बंच आया हुआ है किताबों का, उसमें से उन अलग-अलग किताबों को सबसे पहले क्या किया जाता है, सब्जेक्ट वाइज अलग-अलग उनको क्लासीफाई किया जाता है। ठीक, उसके बाद में फिर उनको यानी कि जो classification का जो मेथड है वो क्या है, वो ब्रॉडर टू नैरो की ओर जाता है। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि कौन से सब्जेक्ट की कौन सी किताब है, यानी कि सबसे पहले हम किताबों को कैसे क्लासीफाई करते हैं, सब्जेक्ट के बेसिस पे करते हैं। फिर हम देखते हैं उस सब्जेक्ट में, पर्टिकुलर सब्जेक्ट में कितनी ऑथर्स ने अलग-अलग अपनी किताबें लिखी हैं, उसके बेसिस पे। फिर उस पर्टिकुलर किताब के या उस पर्टिकुलर ऑथर के और कितने एडिशंस आए हैं, ठीक है। इस प्रकार से क्या करते हैं हम अलग-अलग किताबों का classification करते हैं, यानी कि ब्रॉडर टू नैरो की ओर हम जाते हैं। अगर हम इसकी और डेप्थ में जाएं तो ब्रॉडर टू नैरो से क्या मतलब है? ब्रॉडर टू नैरो से मतलब ये है कि जब हम छोटे होते हैं तो हम क्या पढ़ते हैं, साइंस पढ़ते हैं। साइंस हमारे पास एक सब्जेक्ट होता है। उसके बाद में हम जैसे जैसे ग्रो होते जाते हैं, बड़े होते जाते हैं, हम साइंस की अलग-अलग ब्रांचेस आनी शुरू हो जाती है, ठीक है। तो साइंस में, अब साइंस में क्या है, आप क्या ले रहे हैं, पीसीएम ले रहे हैं, केमिस्ट्री फिजिक्स ले रहे हैं, केमिस्ट्री ले रहे हैं, बायो ले रहे हैं, बायोफिजिक्स ले रहे हैं। ये क्या है, ये अलग-अलग उसके क्या है, फर्दर सब डिवीज़न होते जा रहे हैं, यानी कि हम क्या है, ब्रॉडर से नैरो की ओर बढ़ रहे हैं। यही काम होता है Canon ऑफ क्लासिक का। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि Canon ऑफ classification क्लासिक क्या होता है। अब जो हमारे सेकंड नंबर पे जो हमारा Canon आता है वो आता है Canon ऑफ लोकल वेरिएशन, यानी कि the notational system of a scheme of book classification should provide for variation due to special interest. It means that कि जब हम बुक का classification कर रहे होते हैं, ठीक है, तो उसकी एक हम स्कीम बनाते हैं, एक स्कीम, एक योजना के थ्रू हम किसी भी बुक का क्या करते हैं, classification करते हैं। अब classification, जैसा कि अभी मैंने प्रीवियस लेक्चर में अपने बताया कि क्या है, हम क्या करते हैं, ब्रॉडर टू नैरो, यानी कि सब्जेक्ट के हिसाब से, ऑथर के हिसाब से क्या करते हैं, अलग-अलग किताबों को क्या करते हैं, हम क्लासीफाई करते हैं। तो Canon ऑफ लोकल वेरिएशन क्या कर-, कहता है, स्थायित्व प्रदान करता है। ये जो हमारा है, यानी कि अगर हमने कोई चीज़, एक अलमीरा है, वो अलमीरा हमने सेट कर दी है कि इसमें हमको जो है साइकोलॉजी की ही बुक्स रखनी है, तो यानी कि हम वहाँ पे क्या करेंगे, साइकोलॉजी की ही बुक्स को रखेंगे। Canon of local variation, local, अब हमको ये देखना है कि जो हम classification कर रहे हैं वो लोकल बेसिस पे है कि नेशनल लेवल पे है, तो उसके आधार पे हम क्या करते हैं, बुक का classification करते हैं। अब अगर हम इसकी और भी ज़्यादा डेप्थ में जाते हैं तो कहने का मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए एक इंग्लिश सब्जेक्ट है, तो इंग्लिश सब्जेक्ट में क्या है, उसके अंदर बहुत सारे सब्जेक्ट और अंदर सब डिवीज़न है उसका, यानी कि इंग्लिश को फर्दर डिवाइड किया गया है लिटरेचर में भी और लैंग्वेज में भी। अब लिटरेचर और लैंग्वेज उसके बाद में क्या है, फिर हम क्या करते हैं, अब वो पोट्री है, ड्रामा है, कि फिक्शन है, यानी कि और उसके फर्दर सब डिवीज़न होते चले जा रहे हैं। तो उनको उनकी रुचियों के अनुसार, उनके उनकी विशेषता के अनुसार हम क्या कर रहे हैं, उनका वेरिएशन कर रहे हैं। ठीक है, तो इसी को कहते हैं canon of local variation. I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कैनन ऑफ लोकल वेरिएशन क्या होता है। अब इसी लाइन में जो हमारा तीसरा हम जो कैनन आता है वो आता है canon of book number. Book number ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। कॉल नंबर, क्योंकि हमको मालूम है कि कॉल नंबर कैसे बनता है। देखिए कॉल नंबर बनाने के लिए हमें क्या करना होता है, सबसे पहले, पहले class number plus book number, then फिर collection number is equal to call number, यानी कि इन ती, तीनों चीज़ों का मेल जो होता है वो हमारा क्या, क्या, क्या कहलाता है, वो हमारा कॉल नंबर कहलाता है। तो यहाँ पे हमारी बात हो रही है canon of book number. Book number हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, कैसे इसको देखते हैं। बुक नंबर बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, जो सी ए कटर की जो सीयर्स लिस्ट है, यानी कि ऑथर का जो फर्स्ट सर नेम, फर्स्ट नेम होता है, ऑथर के नेम का जो फर्स्ट लेटर होता है, उसके बेसिस पे हम क्या करते हैं, बुक नंबर को फाइंड आउट करते हैं। तो a scheme of book classification should be provided with a scheme of book number to individualize the document having the some classes of knowledge as their ultimate class. यानी कि बुक नंबर से अब जब हम, क्योंकि हम बुक नंबर को भी यूज़ कर रहे हैं, तो बुक नंबर्स के थ्रू और भी ज़्यादा classification हमारा क्या हो जाता है, सिक्योर हो जाता है। यानी कि हम और भी ज़्यादा अथेंटिक हो जाता है, हमारी जो सर्च होती है वो हम और भी ज़्यादा ईजिली उस चीज़ को क्या कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं। तो ये हमारा हो जाता है कैनन ऑफ बुक नंबर। अब इसके बाद में जो नेक्स्ट हमारा आता है कैनन, वो है कि कैनन ऑफ कलेक्शन नंबर। जैसा कि अब, अब हम पहले जान लेते हैं कि आखिर ये कलेक्शन नंबर क्या होता है। कलेक्शन नंबर मोस्टली स्टूडेंट्स जो होते हैं वो कलेक्शन नंबर में क्या होता है, कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आइए जानते हैं कि आखिर कलेक्शन नंबर क्या होता है। क्या होता है जब, क्योंकि जैसा कि हमने बताया अभी आपको कि कॉल नंबर तीन चीज़ों से मिलके बनता है, ठीक। तो लाइब्रेरी में, किसी भी लाइब्रेरी में क्या होता है, लाइब्रेरी के कई सारे सेक्शन होते हैं। तो कलेक्शन नंबर का मतलब होता है यानी कि जो लाइब्रेरी में जो किताब है वो किताब कहाँ पर लोकेट की गई है, यानी कि कहाँ पर वो उसका कलेक्शन किया गया है। तो this is called the collection number. For example, मान लीजिए कि कोई किताब आई है और उस किताब का, उस किताब को क्या है, रीडिंग रख, रीडिंग सेक्शन में रखा गया है या रेफरेंस सेक्शन में रखा गया है या फिर लॉ सेक्शन में रखा गया है। तो उसका कॉल नंबर डिवाइड करते समय, यानी कि कॉल नंबर बनाते समय क्या किया जाता है, जब हम कॉल नंबर बना रहे होते हैं तो उसके साथ ही में ही अपने सिंबल के लिए, अपनी पहचान के लिए क्या है कि हम क्या करते हैं, एक कलेक्शन नंबर भी प्रोवाइड कर देते हैं, जिससे हमें पता चल जाता है कि ये किताब हमारी कहाँ की, यानी कि किस सेक्शन की है। तो this is called the collection number. I hope आपको समझ में आ गया होगा कि canon ऑफ कलेक्शन नंबर क्या होता है। और जो हमारे जो मेरे एक जो है सब्सक्राइबर थे जिन्होंने मुझसे ये बात बोली थी कि मैम मुझे आप ये canon of book classification के बारे में बता दीजिए, तो I hope वो समझ चुके होंगे कि आखिर ये क्या होता है। तो जो मेरे जो सब्सक्राइबर थे I hope उनको समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को देख करके अपना फीडबैक ज़रूर दें। मैंने जो उनसे प्रॉमिस किया था कि मैं आपको इसके बारे में इसका एक वीडियो बना करके भेजूँगी, तो वीडियो आपको कैसा लगा है ज़रूर से ज़रूर बताएँ। आपके फीडबैक से मुझको मोटिवेशन मिलता है, तो प्लीज़ अपना फीडबैक ज़रूर से ज़रूर दें। आपको मेरी बात समझ में आई है कि नहीं आई है, ये भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर ज़रूर से ज़रूर बताएं। और साथ ही आपको क्या प्रॉब्लम क्रिएट होती है, कौन सा टॉपिक आप पढ़ना चाहते हैं, ये भी मुझे ज़रूर से ज़रूर बताएं। और मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करूं, जैसा कि मैं हमेशा करती ही हूँ। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब जो हमारा लास्ट आता है canon, वो है canon ऑफ डिस्टिंक्टिवनेस, यानी कि डिस्टिंक्टिवनेस यानी कि किस प्रकार से हम in a scheme of library classification the class number, the book number and the collection number together forming the call number should be written quite disconnect, disconnect from one another. यानी कि किस प्रकार से हम जब हम classification करते हैं उसमें हम class number, book number and collection number इन सबको साथ में ऐड करके फॉर्म करके हम एक क्या करते हैं, एक कॉल नंबर को क्रिएट करते हैं। After then should be write quite disconnect from one another. और उसके बाद में भी ये कैसे एक दूसरे से डिस्कनेक्ट हो जाते हैं, इनको हम कैसे पता कर लेते हैं। यानी कि जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था कि कलेक्शन नंबर, कॉल नंबर सबका सेम होता है, लेकिन हमको कैसे पता चलता है, जो लाइब्रेरी एक्सपर्ट होते हैं उनको कैसे पता चलता है कि ये जो ये जो किताब है वो किस पर्टिकुलर किस सेक्शन से है, तो वो हमें कलेक्शन नंबर के द्वारा यानी कि कॉल नंबर देख के ही हमको तुरंत इस बारे में क्लियर हो जाता है कि ये बुक हमारी कहाँ की है। यानी कि जो कॉल नंबर है वो एक किताब को अन्य वस्तुओं से, अन्य चीज़ों से क्या करती है, डिफरेंट, डिफरेंस क्रिएट करती है, उसमें एक विभिन्नता, एक भिन्नता को क्रिएट करती है, जिसके बेसिस पे हमें पता चल जाता है कि लाइब्रेरी, क्योंकि लाइब्रेरी होती है, लाइब्रेरी में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो उन्हीं के आधार पे ही क्या होता है, लाइब्रेरी का कलेक्शन किया जाता है, उनका classification.
वीडियो आपको कैसा लगा है वो कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताएं और साथ ही साथ अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.